टेस्ट क्रिकेट में 500 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज वेस्ट इंडीज के कर्टनी वॉल्श 56 साल के हो गए हैं। जमाइका का यह मशहूर स्टार अपनी साड़े 6 फीट लंबी हाइट के अलावा एक अनोखी हैट्रिक लगाने के लिए भी जाना जाता है दर असल टेस्ट क्रिकेट में कर्टनी वॉल्श ऐसे एक मातर गेंद बाज हैं जिन्होंने दो पारियों में एक हैट्रिक बनाई यान 1988 में ब्रिस्बेन के मैदान पर आस्ट्रेलिया के खिलाफ उन्होंने पहली पारी में टोनी डोडा माइट को आउट कर पारी समेटी वेहीं दूसरी पारी की पहली ही दो गिंदों पर मायक वेलेटा और ग्रीम बुट का विकेट निकाल कर हैट्रिक बनाली सिर्फ एक रन देकट जटके थे पांच विकेट वोल्ष के नाम दिसमबर 1986 में श्रीलंका के खिलाफ वंडे माच में बनाया गया रिकॉर्ड भी बेहर चर्चा में रहा इस मैच में कर्टनी वोल्ष ने श्रीलंका के पांच पल्ले बाजों की विकेट तो ली ही साथ ही रन दिया सिर्फ एक शार्जाग में खेले गए उस मैच में वेस्ट इंडीज ने 193 रन से जीत हासल की थी यह उनके वंडे करिया का सर्विश रिष्ट स्पैल था वोल्ष ने अपने 17 साल लंबे करिया में 5000 से ज्यादा ओवर फिंकी इस दारान उनोंगे 24 की औसद से 519 विकेट शटके इसमें 25 विकेट व्यछ भी शामिल है टेस्ट क्रिकेट में पहले 500 विकेट लेने वाले गेंद बाज कर्टनी वॉल्ष टेस्ट क्रिकेट में 500 विकेट लेने वाले पहले गेनबाज हैं, उनसे पहले भारत के कपिल देव 434 विकेट लेकर पहले नमबर पर चल रहे थे वाल्श ने 2001 में साउथ अफरिका के जैक स्केलस को आउट कर 500 विकेट शटका, उन्होंने कर्टली एंब्रोस के साथ जोडी बनाई दोनोंने 49 मैचों में मिलकर अपने देश के लिए 421 विकेट शटके, वाल्श के नाम पर टेस्ट क्रिकेट में सरवाधीक 43 बार शूने पर आउट होने और 61 बार नौट आउट रहने का रेकॉर्ड भी है, जैड न्यूस की रिपोर्ट